Good morning students, welcome back to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपको Future Perfect Tense के बारे में बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि आप मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए, Future Perfect Tense की पहचान क्या है। जिन वाक्यों के अंत में चुकेगा, चुकोगी, चुकोगे ये शब्द आते हैं वो Future Perfect Tense होते हैं। यानी कि वह विद्यालय जा चुकेगा, हम खाना खा चुकेंगे, वह पुस्तक पढ़ चुकेगी, है ना। तो ये Future Perfect Tense है, यानी कि इसमें कोई भी काम जो है फ्यूचर में वो पूरा हो चुका होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर इस टाइप के सेंटेंस में क्या होता है कि शैल और विल का यूज़ होता है, यानी कि शैल have और will have. अब देखिए शैल का यूज़ हम आई और वी के साथ ही करते हैं, तो सिंपल सी बात है कि हम शैल have का यूज़ भी आई और वी के साथ ही करेंगे, और will have का यूज़ भी जिनके साथ विल का यूज़ करता है उन्हीं के साथ will have का यूज़ होगा, यानी कि सभी ही, she, you, दे और कोई भी अनदर नेम के साथ। शैल का यूज़ सिर्फ आई और वी के साथ होता है, तो शैल have का यूज़ भी आई और वी के साथ ही होगा। अब ये थ्री टाइप से होते हैं, अफर्मेटिव, नेगेटिव एंड इंटेरोगेटिव। ठीक है स्टूडेंट्स, Future Perfect Tense में क्या होता है कि ये थ्री टाइप से होते हैं, यानी कि एक तो सिंपल टाइप में होंगे कि जैसे वह विद्यालय पहुंच चुकेगा, वह पुस्तक पढ़ चुकेगी, और दूसरे टाइप के वो होते हैं जिनमें कोई भी टाइम, अ, बताया हुआ होता है, यानी कि जैसे वह दस बजे तक विद्यालय पहुंच चुकेगा, वह चार बजे तक पुस्तक पढ़ चुकेगी। ठीक है, और एक ये टू, टू टाइप्स के हो गए। अब देखिए थ्री टाइप्स के कैसे होते हैं। थ्री टाइप के ऐसे होते हैं जिसमें दो कार्यों का वर्णन किया हुआ होता है, यानी कि जैसे तुम्हारे आने से पहले वह विद्यालय पहुंच चुकेगी, तो यानी कि दो कार्यों का वर्णन हुआ होता है। तो ये तीन टाइप में ऐसे किए जाते हैं। ठीक है, अफर्मेटिव में भी रूल सेम रहता है, नेगेटिव में भी और इंटेरोगेटिव में भी। अब देखिए मैं आपको तीनों टाइप्स के एक एक एग्जाम्पल दिखाऊंगी। सबसे पहले हम अफर्मेटिव में देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल वन, जब सिंपल कोई भी सेंटेंस होगा यहाँ पर Future Perfect Tense का सिंपल कैसे बनाते हैं। देखिए मुकेश अपना पाठ याद कर चुकेगा, तो इसमें कोई टाइम भी डिस्कस नहीं किया हुआ और कोई दो कार्यों की बात भी नहीं हो रही। तो देखिए रूल क्या लगता है, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद will have, shall have हमारे सिंगुलर और प्लूरल के अकॉर्डिंग, और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, then हमारा लग जाता है ऑब्जेक्ट। ठीक है, रूल तीनों में यही चलेगा, चाहे उसमें टाइम दिया हुआ हो या फिर दो कार्यों की बात हो रही हो या फिर वो बिल्कुल सिंपल हो, रूल यही वाला चलेगा। ठीक है, अब देखिए एग्जाम्पल, मुकेश अपना पाठ याद कर चुकेगा, Mukesh will have learn his lesson. अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट है मुकेश, उसके बाद है will have, क्योंकि will have का यूज़ हम कोई भी अनदर नेम के साथ करते हैं, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है, then हमारा है ऑब्जेक्ट his lesson. ठीक है, ये तो सिंपल हो गया। अब देखिए जब टाइम डिस्कस किया हुआ होगा, जैसे महेश दस बजे तक कॉलेज पहुंच चुकेगा, तो यहाँ पर टाइम डिस्कस किया हुआ है, तो हमें क्या करना है, रूल पूरा वही लगा देना है। सबसे पहले सब्जेक्ट है महेश, उसके बाद है will have, then है वर्ब की third form, then object, object के बाद हमें लगाना है बाय, और बाय के बाद जो भी टाइम होगा वो लिख देना है। ठीक है, तो कुछ, अ, टफ नहीं है ये। देखिए यहाँ पर रूल पूरा यही लगेगा, subject will have shall have हमारे सिंगुलर प्लूरल के अकॉर्डिंग, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, then object, और ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पर बाय और उसके बाद टाइम। ठीक है, अब यहाँ देखिए जो तीसरे टाइप के हैं, यानी कि जिनमें दो कार्यों की बात होगी, तुम्हारे सोने से पहले वे यहाँ आ चुकेंगे। तो यहाँ पर क्या करना है, देखिए इसमें जो दूसरा वाला कार्य होता है ना, उसकी अंग्रेजी हम पहले बनाते हैं। ये मैंने आपको इससे पहले वाले में भी पढ़ाया था, जब हमारे कॉन्टिन्यूस आए थे तो मैंने तब वहाँ पर आपको पढ़ाया था। फिर भी जिन लोगों ने मेरी वीडियो को नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हैं। और मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि जिनमें जब दो कार्यों की बात हो रही होती है तो उसमें दूसरे वाले कार्य की अंग्रेजी हम पहले बनाते हैं, यानी कि वे यहाँ आ चुकेंगे, they will have come here, ठीक है। उसके बाद हम पहले वाले की बनाएंगे, तुम्हारे सोने से पहले, बिफोर you sleep. अब देखिए यहाँ पर जो हम दूसरे वाले की अंग्रेजी पहले बनाते हैं, रूल वही वाला लगेगा। देखिए रूल यही लग रहा है। सब्जेक्ट कौन सा है दूसरे वाले कार्य में पहले, वे, ठीक है, दे, उसके बाद है will have, उसके बाद है वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि है कम, सी ओ एम ई, ठीक है, हेयर यानी कि ऑब्जेक्ट। और उसके बाद हमने पहले वाले कार्य की अंग्रेजी बना दी बिफोर you sleep, ठीक है। अब देख लेते हैं हम नेगेटिव। देखिए नेगेटिव में भी तीनों उसी टाइप के सेंटेंस रहेंगे, लेकिन उनका रूल चेंज हो जाएगा थोड़ा सा। यहाँ पर क्या करना है, पहले सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद विल और शैल में से जो भी आपका सिंगुलर प्लूरल का अकॉर्डिंग है वो लगाना है, उसके बाद नॉट, और नॉट के बाद लगाना है आपको हैव, यानी कि विल और शैल के बीच में नॉट आएगा, उसके बाद हैव, ठीक है, will not have या फिर शैल नॉट हैव, ओके. फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म देन ऑब्जेक्ट. अब इसमें पहले सिंपल वाला देख लेते हैं जिसमें टाइम और कोई दो सेंटेंस की बात ना हो रही हो। देखिए देखिए रीमा विद्यालय नहीं जा चुकेगी, Reema will not have gone to school. अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले सब्जेक्ट आया, सब्जेक्ट के बाद विल है, क्योंकि विल यहाँ पर सिंगुलर है इसलिए विल आया है, उसके बाद नॉट हैव, देन वर्ब की third form gone, then object to school, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स। और देखिए अगर हमें इसका नेगेटिव बनाना हो तो सिंपल अफर्मेटिव की तरह ही बनेगा, बस नॉट याद रखना है आपको कि विल और will have या शैल हैव के बीच में नॉट लगा देना है। अब देखिए इसी सेंटेंस में देख लीजिए, महेश 10 बजे तक कॉलेज नहीं पहुंच चुकेगा। अगर ये नेगेटिव में हो जाए तो आपको क्या करना है, Mahesh will not have reached college by ten clock, ठीक है, यानी कि विल हैव के बीच में नॉट लगा देना है, ठीक है। इसी तरह आपको दो कार्यों वाला नेगेटिव बनाना है, यानी कि जहां आपका विल हैव होगा वहां पर आप बीच में नॉट लगा देंगे, विल नॉट हैव, यानी कि इसका क्या बनेगा, तुम्हारे सोने से पहले वे यहाँ नहीं आ चुकेंगे, they will not have come here before you sleep, ठीक है। अब देखेंगे हम इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव में भी देखिए रूल, इसमें क्या रूल लगता है, सबसे पहले इसमें विल शैल आ जाता है और विल शैल के बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आता है हैव और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म देन ऑब्जेक्ट, ठीक है। यहाँ पर विल हैव और शैल हैव के बीच में सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। इसमें भी हम सबसे पहले सिंपल वाला देखेंगे, क्या हम गेम जीत चुकेंगे। देखिए जो वाक्य क्या से शुरू होते हैं उनके लिए है ये रूल, ठीक है। जैसे क्या हम गेम जीत चुकेंगे, तो इसमें सबसे पहले हमने लगाया शैल, क्योंकि वी की बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्ट है, यानी कि shall we have won the play, क्या हम गेम जीत चुकेंगे, shall we have won the play. देखिए यहाँ पर बिल्कुल रूल के अकॉर्डिंग है। अब देखिए इसी का हम देख लेते हैं कॉम्प्लेक्स यानी कि दो कार्यों वाला। क्या शीला के सोने से पहले महेश अपने भाई को पत्र लिख चुकेगा? अब देखिए यहाँ पर, अब ये देखिए इसमें क्या करना है, पूरा रूल वही रहेगा। देखिए जो यहाँ पर था, ठीक है, विल शैल पहले आएगा, फिर सब्जेक्ट है, हैव है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट। तो इसमें हमें क्या करना है, जो दूसरा वाला कार्य है उसकी अंग्रेजी पहले बनानी है, यानी कि महेश अपने भाई को पत्र लिख चुकेगा। तो हम क्या लिखेंगे सबसे पहले, will Mahesh have written a letter to his brother before sleep Sheila. ठीक है, वह अपने भाई को, महेश अपने भाई को पत्र लिख चुकेगा। Will Mahesh have written a letter to his brother, क्या शीला के सोने से पहले, तो बिफोर स्लीप शीला। तो देखिए दूसरा वाला कार्य की अंग्रेजी बाद में है और जो, अ, आपका कार्य जो पहले समाप्त हो रहा है उसकी अंग्रेजी जो है वो पहले है। ठीक है, जो बाद में समाप्त हो रहा है उसकी अंग्रेजी बाद में। यानी कि जब दो कार्यों वाला कोई सेंटेंस आता है तो हमें जो दूसरा वाला कार्य है उसकी अंग्रेजी पहले बनानी होती है और रूल जो उसमें माने जाते हैं वही लगते हैं। अब देखिए यहाँ पर रूल ये लगा हुआ है, सबसे पहले विल शैल है, सब्जेक्ट है, हैव है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट। तो आप जब दूसरे कार्य की अंग्रेजी बनाएंगे तो आप यही रूल फॉलो करेंगे। सबसे पहले विल लगा, उसके बाद सब्जेक्ट लगा, हैव लगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी, देन ऑब्जेक्ट लगा और उसके बाद जो पहला वाला कार्य था उसकी अंग्रेजी हमने लिख दी। ठीक है, अब हम देखेंगे इसका टाइम वाला, यानी कि क्या रीमा तीन बजे तक विद्यालय पहुंच चुकेगी। अब देखिए इसमें क्या है, सब कुछ सेम रहेगा। Will Reema have reach the school by three clock. अब देखिए यहाँ पर बाय लग गया लास्ट में और टाइम हो गया, बाकी सब रूल वही रहेगा। तो जो वाक्य क्या से शुरू होते हैं उनके लिए ये रूल था। अब हम देखेंगे वो सेंटेंस जिनके बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे ये वाक्य के बीच में आ रहा हो और क्या, ये जो है ये सब शब्द वाक्य के बीच में आ रहे हों। ठीक है, जैसे विद एग्जाम्पल, वह कल घर कैसे पहुंच चुकेगी। अब देखिए सिंपल वाला, यानी कि कैसे जो है वो वाक्य के बीच में आ गया है। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, इसके लिए हमारा रूल तो सेम यही रहता है, बस क्या करना है, सबसे पहले जो वाक्य के बीच में आ रहा है यानी कि क्यों, कहाँ, कैसे, उनकी अंग्रेजी लिख देंगे। जैसे वाई, वेयर, व्हाट, ठीक है, वो पहले लिखने के बाद फिर पूरा रूल यही लगा देंगे, विल, शैल, सब्जेक्ट है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, देन ऑब्जेक्ट. ठीक है, पूरा रूल यही लगेगा, बस सबसे पहले उसकी अंग्रेजी लिख देंगे जो कि वाक्य के बीच में होगा। देखिए, वह कल घर कैसे पहुंच चुकेगी, how will she have reached home tomorrow. अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या लिख दिया, इंटेरोगेटिव वर्ड यानी कि हाउ, उसके बाद विल है, सब्जेक्ट है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, देन ऑब्जेक्ट. ठीक है, टाइमिंग वाला देख लेते हैं, वह दस बजे तक क्या कर चुकेगी, what will she have done by ten o'clock. अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या आया, व्हाट आ गया यानी कि इंटेरोगेटिव वर्ड आ गया, उसके बाद हमारा विल है, सब्जेक्ट है, हैव है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ऑब्जेक्ट। देन क्या है, बाय है टाइम से पहले, ठीक है, लास्ट में टाइमिंग। अब कॉम्प्लेक्स में देख लेते हैं, यानी कि दो कार्यों वाले में। सीता के आने से पहले राम पत्र क्यों लिख चुका होगा, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। सबसे पहले दूसरे कार्य के कार्य की अंग्रेजी बनेगी, यानी कि राम पत्र क्यों लिख चुका होगा, Why will Ram have written a letter, Sita के आने से पहले, बिफोर कम सीता। अब देखिए इसमें भी रूल पूरा वही है, बस सबसे पहले इंटेरोगेटिव वर्ड लगेगा, उसके बाद दूसरे कार्य की अंग्रेजी लिखी जाएगी रूल के अकॉर्डिंग। दूसरा कार्य क्या है, राम पत्र क्यों लिख चुका होगा, तो वाई सबसे पहले, उसके बाद will Ram have written a letter, then आ गया सीता के आने से पहले, बिफोर कम सीता। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.